Hello friends, welcome you all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आया हूँ, देखिए बात करेंगे एक IT stock की, एक छुपा हुआ IT stock growth share में इसको इसीलिए कह रहा हूँ क्योंकि नंबर्स, रेवेन्यू, प्रॉफिटेबिलिटी, वो नंबर्स आप देखोगे तो आप भी कहोगे हाँ भाई ग्रो कर रहा है कंपनी। तो छोटे छोटे स्टॉक्स हम आपके लिए अक्सर लेके आते रहते हैं, कुछ स्मॉल कैप, कभी माइक्रो कैप, कभी मिड कैप, कभी लार्ज कैप, लेकिन जो बेस यहाँ पे आपके सामने स्टॉक जिसकी हम चर्चा करते हैं वो है प्राइस एक्शन। रिस्क मैनेजमेंट के ऊपर हमेशा मेजर फोकस होता है, लर्निंग के ऊपर मेजर फोकस है, risk management is the key हम बार बार आपको कहते हैं क्योंकि मार्केट इज डायनेमिक और हमेशा आपको कहा जाता है टिप्स या रिकमेंडेशन से दूर रहें, टिप्स या रिकमेंडेशन से दूर रहें, लेकिन लर्निंग जब प्रायोरिटी पे होती है तो डेफिनेटली आपको खुद लगता है कि हाँ डिसीजन मेकिंग बहुत इंपॉर्टेंट है और इसीलिए आप खुद ही दूरी बना लेते हो और अपनी एनालिसिस पे विश्वास करते हो। तो चलिए समझते हैं डिटेल में, स्टॉक के माध्यम से सीखते हैं बहुत कुछ। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और प्राइस एक्शन की वीडियोज़ आपके लिए ऑलरेडी हैं, बिल्कुल सीरीज में स्टार्टेड है, इनको देखिए। और बहुत सारे एग्जाम्पल्स आपके सामने हैं जहाँ पे छोटे टाइम फ्रेम, बड़े टाइम फ्रेम, आरएसआई के बारे में काफ़ी डिटेल में आपको समझाया गया है चीज़ें। तो आज जिस स्टॉक की चर्चा करने वाले हैं, जरा इसके रेवेन्यू के ग्रोथ को देखिए। जैसे हम बार बार आपको कहते हैं ऑर्गेनिक ग्रोथ किसी स्टॉक में अगर देखिए कोई भी स्टॉक, अभी रिसेंटली हमने चर्चा करी थी अल्ट्रा कैप इंडिया की, कल की डेट में हमने चर्चा करी थी ग्रेन्यूल्स इंडिया की, अल्ट्रा कैप भी बहुत ही छोटा स्टॉक था, काफ़ी अच्छे से हमने इसको समझा था। तो हम ऑर्गेनिक ग्रोथ की बात कर रहे थे। देखिए देखिए कोई भी स्टॉक अब ऐसा होगा कि उसका रेवेन्यू 100 करोड़ से सीधे बढ़ के 1000 करोड़ चल, चला जाएगा, दिख जाएगा, या 100 करोड़ से 5000 करोड़ चला जाएगा, तो आपको सीधे सीधे लगेगा ना भाई ये इतना बड़ा जो ग्रोथ का ये जंप है, क्या ये सस्टेनेबल है? ऑर्गेनिक नहीं है तो सस्टेनेबल होना मुश्किल है, लेकिन जब चीज़ें आपको दिखती है कि हाँ कंपनी धीरे धीरे अपना बेस बनाते हुए ग्रो कर रही है। अब देखिए पचास हज़ार, साठ हज़ार, सत्तर हज़ार आप देख रहे हो ना रेवेन्यू धीरे धीरे सौ, उसके बाद देखिए सौ करोड़, दो सौ करोड़, देखिए अब दो सौ करोड़ के आसपास जा चुका है। तो आपको दिखता है कि हाँ कंसिस्टेंसी है, ग्रोथ है। अब धीरे धीरे करके वही प्रॉफिटेबिलिटी में भी आपको नंबर्स देखने को मिले। अब एक, एक टाइम देखिए स्टार्टिंग में प्रॉफिट कम हो सकता है, जब चीज़ें कंपनी सेटअप हो रही है डॉल, तो उस टाइम पे प्रॉफिट कम हो सकता है, बट डाउन द लाइन जब वो, वो रेवेन्यू बढ़ने लग जाता है, वो रेवेन्यू बढ़ने लग जाता है तो फिर सीधे सीधे इंपैक्ट प्रॉफिटेबिलिटी पर आता है, सीधे सीधे प्रॉफिटेबिलिटी आपको बढ़ती हुई दिखती है, क्योंकि एक लेवल तक, हाँ एक लेवल तक जो रेवेन्यू था वो जो है प्रॉफिटेबिलिटी में ग्रोथ नहीं दिखा पा रहा था, लेकिन उसके ऊपर आपको दिखता है कि हाँ अब नंबर्स अच्छे हैं। अब देखिए 20 करोड़ के पार का प्रॉफिट कंपनी बार बार दिखा रही है इस रेवेन्यू ग्रोथ के साथ साथ आगे और भी देखने को मिले, मिल सकता है। देखिए कंपनी का नाम है Cybertech systems and software limited, साढ़े चार सौ करोड़ का हो चुका है market capitalisation, profit growth, revenue growth बढ़िया है। आईटी सर्विसेज की कंपनी है, टेक आप देखिए defence tech, telecom, retail, health care, manufacturing services provide करती है, जैसे जियो स्पेशल है, नेटवर्किंग, एंटरप्राइज आईटी सोल्यूशन ये प्रोवाइड करती है। साइबर टेक सॉल्यूशन हमने बात करी।
अब ऐसा नहीं है कि इस कंपनी, इसका स्टॉक का वीडियो हम आपके लिए पहली बार लेके आए। अभी आ, कुछ टाइम पहले जब हमें ये स्टॉक दिखा था, और अब तो ये नवंबर का मंथ हो गया, लास्ट ठीक एक महीने पहले जब ये स्टार्ट हो रही थी चीज़ें तो दिखा था ये कंसोलिडेशन का लेवल, क्योंकि यहाँ पे एक वॉल्यूम बना था, साथ में वीकली पे इसका एम ए सी डी बहुत ही बेहतरीन, आर एस आई बहुत ही बेहतरीन दिखा था। ऐसा लग रहा था हाँ ये जो कंसोलिडेशन हो रही है वो बहुत अच्छी कंसोलिडेशन हो रही है जो कि स्टॉक को नए लेवल पे लेके जा सकती है। अब आप खुद देखिए, नए लेवल से मेरा मतलब है जो ये कंसोलिडेशन हो रही है उस कंसोलिडेशन को अगर आप देखोगे तो ये देखिए, और साथ में इसके R S I M A C D को देखोगे आपको कहोगे वाह, एक बढ़िया वॉल्यूम ग्रोथ के बाद ये आपको देखने को मिल रहा है कंसोलिडेशन। उससे पहले अगर आप देखो तो म्यूटेड, बिल्कुल म्यूटेड करेक्शन थी, तो रैली आती है, करेक्शन देखिए और कंसोलिडेशन। अब देखिए, अब ये वीकली चार्ट है, वीकली चार्ट पे ये क्या है, 200 एस एम ए का सपोर्ट है। और इस, जैसे मैंने आपको कहा, इस स्टॉक को अभी नहीं, काफ़ी डिटेल में हमने लास्ट मंथ चर्चा करी थी, देख सकते हो आप। हिडन IT stock काफ़ी डिटेल में चार हफ्ते पहले, यानी कि अक्टूबर 19 को, अब क्या है नवंबर 19 है, देखिए अब नवंबर 19 और अक्टूबर 19 को काफ़ी चर्चा करी थी, आप उस वीडियो को भी देख सकते हो, रेफर कर सकते हो, ऊपर आई बटन पर आपको लिंक मिल जाएगा, तो उसको देखें, समझें, सीखें। लेकिन अब आप देखिए कि क्या क्लियर व्यू देखने को मिल रहा है। अब मैं अगर यहाँ पे टारगेट की सोचूं तो टारगेट जो जोन रहेगा वो ये जोन रहने वाला है। अब क्या ये लेवल, आप ध्यान देना, क्या ये लेवल एक और देखिए रिस्क कितना है, बहुत ही अगर इमीडिएट रिस्क की बात करूँ तो ये अवेलेबल है, इससे ऊपर जाते ही ये लेवल का टारगेट, डीप स्टॉप लॉस, उससे डीप स्टॉप लॉस, इतना डीप तो आप रखोगे नहीं, तो हाँ ये हो गया ये पॉइंट। अब चलिए बात करते हैं इस लेवल से ऊपर तक इसकी पोटेंशियल करंट प्राइस के हिसाब से देखा जाए तो ऑलमोस्ट 50% के आसपास का, लेकिन इससे ऊपर की अगर रैली की मैं उम्मीद करता हूँ इस स्टॉक में तो मुझे क्या चाहिए, कंसोलिडेशन करेक्शन। देखिए यहाँ पर मैं आपको बार बार कहता हूँ कि ये जो भी चीज़ें आपके लिए हैं ये लर्निंग के लिए है, इनको टिप्स या रिकमेंडेशन की तरह अगर आप लेने लग गए ना तो आप एक स्टॉक तक सीमित रख रह जाओगे। इनको कभी भी टिप्स या रिकमेंडेशन की तरह नहीं, अपनी एनालिसिस पे विश्वास करना, ये हमारी अपनी अंडरस्टैंडिंग होती है स्टॉक में, और ये प्राइस एक्शन इसका बेस होता है। देखिए प्राइस एक्शन आपके लिए ऑलरेडी सीरीज है, यहाँ पे किसी तरीके की कोई कोई टिप या रिकमेंडेशन सर्विस नहीं है, ये प्राइस एक्शन है जो कि लर्निंग के ऊपर मेजरली फोकस है। और ये, ये लर्निंग जब आप यहाँ पे प्राइस एक्शन के बेसिक्स को समझते हो तो आप एक स्टॉक तक या मैं, मैं कहूँगा एक मार्केट तक सीमित नहीं रहते हो, आप अलग अलग आप कमोडिटी मार्केट में देख सकते हो, आप निफ्टी बैंक निफ्टी में देख सकते हो, और आप बैक, बैक टेस्ट कीजिए, एनालाइज कीजिए। इसीलिए हमने जो रिसेंटली आपको वीकेंड एक्सरसाइज बताई है प्रैक्टिस की, कितनी प्रैक्टिस करनी, क्योंकि प्रैक्टिस जो है वो कॉन्फिडेंस दिलाती है। जब प्रैक्टिस कॉन्फिडेंस दिलाती है तभी तो आप उस कॉन्फिडेंस के साथ आगे जा सकते हो। तभी जब डिसीजन मेकिंग में कॉन्फिडेंस होगा तो डेफिनेटली आप कहोगे हाँ यार ये तो बहुत ही बड़ी, तो अपनी एनालिसिस पे कॉन्फिडेंस लाने के लिए क्या चाहिए, प्रैक्टिस चाहिए। तो इसलिए आपको regular exercise, weekend exercise, month end exercise, इनके बारे में हम बात करते हैं बार बार।
अब साइबर टेक को हम फिर से लेके आते हैं। देखिए प्राइस एक्शन की सीरीज अगर आपने अभी तक भी नहीं देखी तो मैं कहूँगा स्टार्ट कीजिए इसको, देखिए समझिए। देखिए तो पहले ये एक देखिए वीकली में एकदम नीचे गया 200 एस एम ए, फिर वापस आया, जो कि बहुत ही बेहतरीन यहाँ पे देखने को मिला। और साथ में इस, इस पुल बैक के बाद अगर आप देखो ये, ये एक ब्रेकआउट आता और ये कंसोलिडेशन बहुत अच्छी लगी मुझे। तो ये कंसोलिडेशन और वो भी कहाँ पे आ रही है देखिए, तो कुछ पॉइंट अब, अब मान के चलते हैं। देखिए अभी क्या है 158 का प्राइस है। चलिए मैं मान के चल रहा हूँ, मैं इसमें देखिए बहुत इंपॉर्टेंट बात मैं risk management point of view से हमेशा कहने की कोशिश करता हूँ आपसे, 160 पे मैं इसमें एंटर करता हूँ, ठीक है, राउंड ऑफ करने के लिए फिगर क्या है, 160 पे मैं इसमें एंटर करता हूँ और मैं स्टॉप लॉस के बारे में बात करूँगा। देखिए यहाँ पे सीधे सीधे लिखते हैं, देखिए क्या पॉइंट है ये, मान लो 160 पे मैंने ली एंट्री, अब मेरा स्टॉप लॉस है ये सीधे सीधे 140, ठीक है। अब मेरा पास कितना लॉस है, 20 पॉइंट का। अब क्या मैं इस स्टॉक में कितना 4000 का लॉस लेने को तैयार हूँ? अगर मैं इस स्टॉक में 4000 का लॉस लेने को तैयार हूँ तो मेरा पोजीशन साइज कितना होगा, 20 इंटू सीधे सीधे 200, तब मैं जाके 200 शेयर यहाँ पे खरीद सकता हूँ अगर मैं 4000 का लॉस लेने को तैयार हूँ, क्योंकि प्रॉफिट की गारंटी बात की है, पहले इस लॉस को समझना जरूरी है। अगर 4000 का लॉस लेने को तैयार हूँ then only I will go with 200 quantity. अगर नहीं, अगर 2000 है, कैपेसिटी 2000 है, तो I will go with 100 shares only. तो ये इंपॉर्टेंट पार्ट है। With your risk management you need to first calculate the loss then enter, and on the basis of that. अब आप देखिए यहाँ से कहाँ 160 से अगर मैं यहाँ पे देखूँ तो ये ऑलमोस्ट 240 से 250 का रेंज है, राउंड ऑफ करते हैं 240 मान के चलते हैं, तो 80 पॉइंट्स का आप टारगेट अगर कर रहे हो तो 20 पॉइंट का आप लॉस ले रहे हो। अब आप कहोगे यार वन इज टू फोर का ये रिस्क रिवॉर्ड हो गया, बट फर्स्ट क्या है 80 पॉइंट तो ऊपर भी जा सकता है यहाँ पर कंसोलिडेट करके, बट लॉस जो है वो ज़्यादा नहीं लेना है। उसको हमेशा प्रोबेबिलिटी के टर्म्स में उसको रिस्क मैनेजमेंट, देखिए रिस्क मैनेजमेंट इसीलिए पिक्चर में आता है, क्यों? क्योंकि मार्केट क्या है, dynamic, due to dynamic nature of market risk management picture में आता है, और मार्केट ज़्यादा है यहाँ पे रिस्क ज़्यादा एसोसिएटेड है, इसलिए रिस्क मैनेजमेंट के ऊपर मेजर फोकस रहता है। फिलहाल वाइंड अप करता हूँ वीडियो को और उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा, और आपको यही कहेंगे रिस्क मैनेजमेंट के बारे में अवेयरनेस स्प्रेड करते रहें और प्रैक्टिस जरूर करें। देखिए प्रैक्टिस के लिए प्राइस एक्शन की सीरीज है, इसको देखें, समझें, सीखें, प्रैक्टिस करें, अवेयरनेस स्प्रेड करते रहें। And thank you, thank you for watching the video.